देखिए, Bihar के सरकारी स्कूल में हाल ही में अर्धवार्षिक परीक्षा यानी हाफ ईयरली एग्जाम हुआ है और आपको बता दें कि इस परीक्षा का जो परिणाम है वो पाँच अक्टूबर को आने वाले हैं और इस परीक्षा का मूल्यांकन शुरू हो चुका है, लगभग समाप्त होने को है। लेकिन आपको बता दें कि मूल्यांकन के दौरान टीचर्स को इस बार के अर्धवार्षिक परीक्षा के बच्चों के ऐसी ऐसी कॉपियां मिली हैं और उन कॉपियों में ऐसे ऐसे जवाब मिले हैं जिसके बारे में हम आपको बताएंगे तो आपकी भी हंसी नहीं रुकेगी। किसी बच्चे के कॉपी में भोजपुरी के पावर स्टार कहे जाने वाले पवन सिंह का गाना लिखा हुआ मिला तो किसी के कॉपी में बॉलीवुड की फिल्मों की डायलॉग लिखी हुई मिली। अब आप समझिए कि Bihar के जो बच्चे हैं वो कितने तेजस्वी हैं कि उनके दिमाग में अपने सिलेबस की चीज़ें नहीं रहती हैं बल्कि भोजपुरी इंडस्ट्री के गाने रहते हैं। हमने आपको ऐसी कई खबर से रूबरू कराया है कि किस प्रकार से Bihar के बच्चे अपने हाफ ईयरली एग्जाम में या फिर ईयरली एग्जाम में अपने सवाल के जवाब में भोजपुरी इंडस्ट्रीज के कई ऐसे मशहूर गाने लिख कर आते हैं और उन बच्चों की कॉपी जब टीचर्स चेक करते हैं तो वो कॉपियां सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वायरल तो होती ही हैं। इसके साथ ही Bihar के जो शिक्षा व्यवस्था है उस पर बड़ी ही सवाल उठाए जाते हैं। आपको बता दें कि Bihar के अर्धवार्षिक परीक्षा में किसी बच्चे ने गाना लिख दिया है तो किसी ने शायरी लिख दी है और किसी ने डायलॉग बाजी की है। यह सभी उत्तर पुस्तिकाएं इन दिनों शिक्षकों से संबंधित सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर काफी वायरल हो रही हैं। हालांकि कहीं की कोई अधिकारी इसकी पुष्टि नहीं कर रहे हैं कि यह कहाँ की उत्तर पुस्तिका है। दरअसल इस बार अर्धवार्षिक परीक्षा में विद्यालय के शिक्षकों को नजदीकी विद्यालय में जाकर वीक्षक का काम करना था। विद्यालय के बच्चों के उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन दूसरे विद्यालय के शिक्षकों द्वारा किया जाना था। यह हुआ भी है। इसी क्रम में शिक्षकों के पास उत्तर पुस्तिका जांचने के क्रम में जब बच्चों के उत्तर पुस्तिका खुले तो शिक्षकों के होश उड़ गए। शिक्षकों ने देखा कि कुछ बच्चों ने प्रश्नों के उत्तर लिखते समय प्रश्न के उत्तर के बजाय कुछ का कुछ लिख दिया है। एक छात्र ने इस प्रश्न का उत्तर की यदि आप कलिंग युद्ध के समय अशोक की जगह होते तो क्या करते, इस पर लिख दिया कि आरजेडी परिवार से हैं, हम यादव किसी से डरते नहीं हैं। किसी ने गाना लिखा तो किसी ने शायरी लिख दिया। एक बच्चे ने तो अपने प्रश्नों के जवाब में लिखा झूठी खाई थी कसम तू निभाई नहीं, पूरा गाना ही उसने लिख दिया। ऐसे ही एक अलग छात्र ने अलग उत्तर पुस्तिका के कोड में दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के में आशिकी के शायरी लिख दिए। लड़का लिखता है कि पत्ता हिलता नहीं दवा हिला देती है, लड़का बिगड़ती नहीं लड़कियां बिगाड़ देती है। हालांकि हम ऐसी किसी भी उत्तर पुस्तिका की पुष्टि नहीं कर रहे हैं क्योंकि सभी उत्तर पुस्तिकाओं में प्रश्नों का कुछ का कुछ लिखे हुए जवाब हैं, लेकिन बच्चों का नाम और विद्यालय का पता उत्तर पुस्तिका में नहीं है। और ऐसे में ये जो बच्चों के जो आंसर शीट्स हैं ये सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी वायरल हो रहे हैं और Bihar की जो भी शिक्षा व्यवस्था है उस पर सवाल भी खड़े किए जा रहे हैं कि आखिर Bihar के टीचर्स ने बच्चों को क्या पढ़ाया है कि बच्चे अपने आंसर शीट में कभी गाने तो कभी शायरी लिख दिया कर रहे हैं। बाकी आप ऐसे खबरों के लिए क्या कहेंगे, अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। आप देख रहे थे Sach Talks, मैं थी आपके साथ डॉली पांडे। धन्यवाद।